बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं सूरज राज और आज की इस वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 1st year में है। देखिए यहाँ ईयर की बात करूंगा, सेमेस्टर की बात नहीं कर रहा हूँ, ईयर वाई की बात करने वाला हूँ। पार्ट वन जिसे हम BA part 1 बोलते हैं, BA part 1 की बात करने वाला हूँ। Economics जो केवल प्राइवेट स्टूडेंटों के लिए पेपर है, प्राइवेट स्टूडेंट ओनली, जो प्राइवेट स्टूडेंट देने वाले हैं पेपर को, उसका है Economics का फर्स्ट पेपर है जो 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा। आप इन क्वेश्चनों को याद करके केवल 1819 क्वेश्चन याद पढ़ लेना और आप 85% प्लस 2022 के आप टॉपर बनने वाले, 2022 के टॉपर आपके, मैं आपसे बोल रहा हूँ, आपको पे करने वाला कोई पैदा नहीं है। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखो और दोस्तों को शेयर कर दो, क्योंकि आप 2022 के टॉपर बनने वाले हो। सबसे बड़ी बात तो ये है, 2022 का टॉपर बनने वाले हो, क्योंकि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। याद रखना इस बात को। Paper Hacker को आप सब्सक्राइब कर लो और एक हमारा BA By Paper Hacker है उसको भी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे चैनलों को दे रखे हैं, जाके सब्सक्राइब कर लो यार, जाओ। ठीक है, अब यहाँ देखो जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ अपने नोट्स गैस पर टिक पर लगा सकते हैं और अच्छे नंबर से आपको पास होना है। ठीक है, कौन कौन से क्वेश्चन पर टिक लगाने हैं देखो, पहले चेक करो फटाफट, जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ उन क्वेश्चन पर आप टिक लगा लो। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन है धर्म। देखो कह रहा है यहाँ आप बात करने वाले हैं जो अर्थशास्त्र है जिसे Economics कहते हैं, तो Economics की क्षेत्रीय व्याख्या, मतलब कि Economics किसे कहते हैं, वो किस क्षेत्र में व्याख्या, मतलब क्षेत्रीय व्याख्या, किस क्षेत्र में इसका बहुत ज़्यादा योगदान है उसके आधार पर। ठीक है, इसकी परिभाषा आपको बताना है। यहाँ है आसर कह सकते हैं आदर्शवादी, ठीक है, दृष्टिकोणों की विवेचना करनी है, मतलब कि आदर्शवादी दृष्टिकोण कौन-कौन से होते हैं, उन दृष्टिकोणों के बारे में आपको एक्सप्लेन करना होगा। उनको क्या करना होगा, एक्सप्लेन करना होगा। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ बोला गया है Economics के साम्य के विचार का अर्थ बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, मोस्ट, जिसे हम मोस्ट कहते हैं, क्या कहते हैं, मोस्ट। ठीक है, अर्थशास्त्र के साम्य पर विचार का अर्थ बताना है, मतलब कि उसको साम्य के विचार क्या थे Economics के, उसके महत्व। और यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है उपभोक्ता की बचत की अवधारणा, मोस्ट इंपोर्टेंट, उपभोक्ता की बचत की अवधारणा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक नियम क्या होते हैं। यहाँ कह रहा है स्वभाव की विवेचना और उनकी विशेषताओं के बारे में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब कह सकते हैं अंधी, कह सकते हैं अंधिमान वक्र क्या होता है, अंधिमान वक्र क्या होता है, और उनको मांग के नियम, मोस्ट इंपोर्टेंट, मांग के नियम, उनकी सीमाएं, उनके अपवाद 100% पेपर में बनते हैं, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट है, पेपर में पूछा जाएगा। और यहाँ बोला गया है उपयोगिता की परिभाषा और सीमांत उपयोगिता किसे कहते हैं, उपयोगिता की परिभाषा और सीमांत उपयोगिता किसे कहते हैं उसके बारे में। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है चुनाव अधिमान क्या होता है, चुनाव अधिमान क्या होता है, ये मोस्ट है। ठीक है, इसको देखिए प्रकट अधिमान कह सकते हैं अधिमान सिद्धांत। देखो प्रकट अधिम, अधिमान सिद्धांत की आलोचनात्मक व्याख्या करनी है, आलोचनात्मक व्याख्या करनी है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। प्रकट कह सकते हैं अधिमान सिद्धांत की आलोचनात्मक व्याख्या करनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह सकते हैं उत्पत्ति हास नियम, मोस्ट इंपोर्टेंट, इसको टिक लगा लेना मोस्ट पर, क्योंकि ऐसे जो मोस्ट आपको बताते हुए चल रहा हूं इनको 100% पढ़ के जाना है, बाकी आप सबको 100% रट के जाना है, और बाकी जो मैं आपको बता रहा हूं बॉक्स में केवल बंद कर रहा हूं उनको आपको केवल पढ़ के जाना है, और जब भी क्वेश्चन आ जाए तो आप बना बना के क्वेश्चन कर देना है, छोड़ के नहीं आना है, ठीक है। तो यहाँ बोला गया उत्पादन फलन होता क्या है, उसकी विशेषता के बारे में पढ़ के जाना है, ठीक है। उसके बाद में आता है सम उत्पादन वक्रों की परिभाषा और पैमाने कह सकते हैं पैमाने के प्रतिफल के बारे में, कीमत विभेद कैसे कहते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है कि शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। एक कह सकते हैं एकाधिकात्मक प्रयोगिता, प्रतियोगिता क्या होती है और प्रतियोगिता एवं एवं एकाधिकार का मिश्रण है, ये आपको संपेक्ष में बताना होता है, और ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है, इसको आप मोस्ट कहना, इंपोर्टेंट है, पढ़ के जाना। यहाँ पूर्ण प्रतियोगिता क्या होती है, उसके अंतर्गत अल्पकाल में कीमत किस किस पर किस प्रकार निर्धारित की जाती है वो आपको देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है वितरण के सीमांत उपभोक्ता कह सकते हैं उत्पादकता सिद्धांत, ठीक है। वितरण के सीमांत कह सकते हैं के सीमांत उत्पादकता सिद्धांत के बारे में आपको पढ़ना है, और मजदूरी निर्धारण के आधुनिक कह सकते हैं आधुनिक सिद्धांत की व्याख्या सहित आपको एक्सप्लेन करने के लिए पूछा है, मजदूरी निर्धारण के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ के लाना मोस्ट पर, ठीक है। और यहाँ बोला है किन्स द्वारा प्रतिपादित ब्याज के तरलता जो पारदर्शी सिद्धांत है उसकी आलोचनात्मक व्याख्या करनी है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मोस्ट कहते हैं बेटा, मोस्ट, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है मिश्रित अर्थ व्यवस्था का अर्थ क्या होता है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ क्या होता है, इनके गुण दोषों के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, इसको टिक लगा लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोफेसर, जो प्रोफेसर थे रोबिन्स थे, उनके अर्थशास्त्र क्या है, उनकी अर्थशास्त्र एवं उनके मूलभूत तत्वों के बारे में आपको एक्सप्लेन करने के लिए पूछता है। आर्थिक समीकरण क्या होती है, समय के बारे में बता चुका हूँ, छोड़ दीजिए, ठीक है। और ये है आगमन विधि, आगमन विधि को पढ़ लेना। ये है गिफिन, इसको छोड़ देना। ये है मूंग की लोच की माप पर टिप्पणी, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यह है अड़ी लोच की अवधारणा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट हैं, इसको आप पढ़ के जाएंगे तो आप इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। बाकी ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं एकाधिकार क्या होता है, इसको एक बार पढ़ लो, इसको छोड़ देना है। मजदूरी के लोह नियम के बारे में पढ़ लेना, समाजवाद पर छोड़ देना, राष्ट्रीय आय परिभाषा के बारे में पढ़ देना, पूंजीवाद की समस्याएं और इसको छोड़ देना। बाकी आप ये पढ़कर ला सकते हैं एक 2022 के एग्जाम में 85% प्लस, मतलब आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है, ये सबसे बड़ी बात है। तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखो और दोस्तों को शेयर कर दो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।